english speaking course के डे 70 में आप सभी का स्वागत है। डे 68 में हमने तीन घंटे की वीडियो में सभी prepositions का प्रयोग करना सीखा। डे 69 में फिक्स्ड prepositions देखे। आज के इस वीडियो में 25 क्वेश्चंस मैं आपके सामने रखूंगा। इन 25 क्वेश्चंस की मदद से आप ये जानने की कोशिश करेंगे कि क्या किसी भी सेंटेंस में आप तुरंत देख के बता पा रहे हैं कि यहां पर एग्जैक्टली कौन सा preposition यूज किया जाना है। तो आइए बिना टाइम वेस्ट किए शुरुआत करते हैं। एक एक करके सेंटेंसेस आपके सामने रखूंगा। आप चाहे तो वीडियो को पॉज भी कर सकते हैं, थोड़ा टाइम ले सकते हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने है, इस कंफ्यूजन के बीच मेरा सारा टाइम बर्बाद हो गया। इस कंफ्यूजन के बीच, बीच के लिए क्या यूज किया जाए यहां पर? आप जानते हैं prepositions की वीडियो में मैंने आपको क्या-क्या ऑप्शंस बताए थे, between, among, amongst, amid, amidst. सोचिए कौन सा preposition यहां पर यूज होगा। अगर आपको याद हो तो मैंने आपको बताया था कि दो लोगों के बीच की बात होगी तो बिटवीन, दो से ज्यादा की बात होगी तो अमंग या अमंगस्ट। और जब भी स्टेट ऑफ माइंड की बात हो, कंफ्यूजन क्या है? आपके दिमाग की एक अवस्था है, स्टेट ऑफ माइंड है। ऐसे केस में मैंने अच्छे से आपको एग्जांपल्स दिए थे, या तो अमिड या अमिडस्ट, इनमें से किसी एक का यूज किया जा सकता है बीच के सेंस के लिए। तो इस सेंटेंस को दो तरीके से बोला जा सकता है, amid this confusion all my time was wasted, या फिर amidst this confusion all my time was wasted. तो आप इसे नोट कर सकते हैं। अगर आपने इस क्वेश्चन को सही जवाब दिया, पहले ही सोच लिया था तो वन मार्क आपको मिला, नहीं तो जीरो। क्वेश्चन नंबर टू, उसने कोहली को कुछ क्रिकेटर्स के बीच में खड़ा देखा। किन के बीच? कुछ क्रिकेटर्स के बीच। ही सॉ कोहली स्टैंडिंग, उसने कोहली को देखा खड़ा हुआ, कहां पर? बिटवीन आएगा, अमंग, अमंगस्ट या अमिड, अमिडस्ट। जैसा कि मैंने थोड़ी देर पहले आपको बताया कि दो से ज्यादा लोगों की बात हो, ऐसे में अमंग या अमंगस्ट। कुछ क्रिकेटर्स के बीच में तो सेंस क्या आ रहा है, दो से ज्यादा ही होंगे। कुछ अगर दो ही होते तो मैं कहता दो क्रिकेटर्स के बीच में। तो ऐसे में अमंग या अमंगस्ट में से किसी एक का आप यूज कर सकते हैं। तो आप देख रहे हैं जो भी आपने prepositions की वीडियो में सीखा है उसका टेस्ट हो रहा है, और ये बहुत जरूरी है, तभी आप समझ पाते हैं कि जो आपने सीखा वो आपको याद है भी कि नहीं। क्वेश्चन नंबर थ्री, उस ढक्कन के नीचे कुछ है। कुछ है, देयर इज समथिंग। उस ढक्कन के नीचे, किसी चीज के नीचे, ऐसे में कौन सा preposition यहां पर आएगा? अगर आपको याद हो मैंने कौन-कौन से ऑप्शंस आपको बताए थे, under, beneath, underneath, below, down.
सोचिए कौन सा preposition आना चाहिए। अगर आप ध्यान दें तो ढक्कन, मान लीजिए ये कोई ढक्कन है, इसके नीचे कुछ है, अब हमें नहीं पता वो क्या चीज़ है, क्योंकि वो पूरी तरह से इस ढक्कन से कवर्ड है, या मैं कह सकता हूं कि ये भी जो भी चीज़ है ये ये पूरी तरह से हिडन है, छुपी हुई है, इसे आप देख नहीं पा रहे हैं। तो जब भी पूरी तरह से कवर्ड या ढका हुआ, छिपा हुआ किसी चीज के नीचे कुछ होता है, ऐसे में मैंने आपको क्या बताया था, बीनीथ या अंडरनीथ। तो सही ऑप्शन क्या है, या तो बीनीथ का यूज कर लेंगे या फिर अंडरनीथ। तो हम कह सकते हैं there is something beneath that lid या फिर there is something underneath that lid. अगर आप अंडर कह देंगे दूसरा व्यक्ति समझ तो जाएगा, लेकिन सही इंग्लिश क्या है ये मैं आपको बता रहा हूं, बीनीथ या अंडरनीथ इस केस में। क्वेश्चन नंबर फोर, क्या तुम कभी उन पहाड़ियों के उस पार गए हो? क्या तुम कभी गए हो? हैव यू एवर गॉन उन पहाड़ियों के उस पार। उन पहाड़ियों के लिए तो कह दिया दोज हिल्स के उस पार, यानी उन पहाड़ियों के आगे। ऐसे केस में अगर आपको ध्यान हो, जब भी किसी चीज या किसी जगह के आगे या उस जगह के उस पार कहा जाता है, ऐसे में मैंने आपको दो ऑप्शंस दिए थे, अहेड ऑफ या फिर बियॉन्ड। कुछ याद आया आपको? और मैंने आपको ये बताया था कि जब किसी व्यक्ति से आगे, किसी प्राणी से आगे कहा जाए, ऐसे में सिर्फ अहेड ऑफ का यूज करते हैं, और किसी एब्स्ट्रैक्ट यानी निराकार से आगे कहा जाए तो केवल बियॉन्ड का यूज करते हैं, और किसी चीज या किसी जगह से आगे कहा जाए तो दोनों में से किसी का भी यूज कर सकते हैं। ये जो पहाड़ियां हैं ये एक तरह की चीजें हैं, एक तरह की जगह है, इसके पार कहा जा रहा है, इसलिए यहां पर अहेड ऑफ या बियॉन्ड दोनों में से किसी का भी यूज कर सकते हैं। तो इस सेंटेंस को हम दो तरीके से कह सकते हैं, have you ever gone ahead of those hills या फिर have you ever gone beyond those hills. तो अब तक आपने चार क्वेश्चंस देखे, आप नोट करते रहिए कि कितने क्वेश्चंस के जवाब आप सही दे पा रहे हैं। Question number five, Howrah bridge Hooghly नदी के ऊपर है। द हावड़ा ब्रिज इज, क्या आएगा ऊपर के लिए? किसी भी चीज के ऊपर की बात होती है तो क्या-क्या ऑप्शंस आपके सामने होते हैं? ऑन भी कहते हैं हम, अबव भी कहते हैं, ओवर भी कहते हैं, अपॉन भी कहते हैं, और यहां तक कि अप भी कहते हैं, है ना। ऊपर के लिए आपने ये सारे ऑप्शंस देखे थे और एक एक करके सबको मैंने एग्जांपल्स के साथ समझाया था। अगर आपको ध्यान हो तो देखिए, एक नदी है, उसके ऊपर एक ब्रिज है, तो नदी के ठीक ऊपर ही होगा ब्रिज। तो जब ठीक ऊपर की बात होती है, ऐसे में ओवर का यूज करना बेस्ट विकल्प है।
The Howrah bridge is over the Hooghly river. और जो भी चीजें यूनिक होती हैं उनके साथ हमेशा द आर्टिकल का यूज होता है। हावड़ा ब्रिज अपने आप में यूनिक है, एक ही है। हुगली रिवर अपने आप में एक ही है, किसी भी नदी के साथ में, किसी भी नदी के नाम के साथ में भी द लगता है, किसी भी यूनिक चीज के साथ में द लगता है। ये एडिशनल इंफॉर्मेशन है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स, टेबल के ऊपर दीवार पर एक घड़ी है। दीवार पर एक घड़ी है। देयर इज अ क्लॉक, एक घड़ी है दीवार पर। इतना तो क्लियर है, हर कोई जानता है। अब पॉइंट है टेबल के ऊपर, यहां पर ऊपर के लिए क्या यूज करें? तो आपको ध्यान है मैंने आपको क्या बताया था। देखिए एक ये टेबल है, ये टेबल के पैर हैं, ठीक है। टेबल के ऊपर दीवार पर एक घड़ी है, यहां पर एक घड़ी है, यहां पर भी हो सकती है, थोड़ा सा हटके भी हो सकती है, इस साइड हो सकती है, इस साइड हो सकती है, यहां पर हो चाहे यहां पर हो चाहे यहां पर हो, है तो टेबल के ऊपर ही। इस सेंटेंस को देख के आप ये तो नहीं कह सकते कि टेबल से ऊपर तो है लेकिन लेफ्ट की साइड है, राइट की साइड है, एग्जैक्टली ऊपर है। जब एग्जैक्टली ऊपर हो, ऐसे में मैंने आपको बताया था ओवर, जैसे कि यहां पर था एग्जैक्टली ऊपर, लेकिन ऊपर है, लेफ्ट राइट भी हो सकता है, एग्जैक्टली ऊपर जरूरी नहीं है। ऐसे में अबव का यूज करते हैं। क्योंकि इस सेंटेंस को देख करके यह कहना मुश्किल है कि एग्जैक्टली क्लॉक है कहां पर, ऐसे में ओवर या अबव दोनों में से किसी का भी यूज किया जा सकता है। हाँ, अगर मैं आपसे ये कहूं कि आप मेरे घर पे जाइए, मेरे उस रूम में जाइए, उस रूम में देखिए कि टेबल के ऊपर दीवार पर एक घड़ी है, और मुझे तो ये पता है कि वो घड़ी एग्जैक्टली टेबल के ऊपर ही कहीं पे दीवार पर एग्जैक्टली है, सीधा ऊपर। ऐसे में जब मैं इंग्लिश में सेंटेंस को बोलूंगा तो मैं ओवर के साथ बोलूंगा, और अगर मुझे ये पता है कि एग्जैक्टली ऊपर नहीं है बल्कि कहीं पे है दीवार पर, ऐसे में अबव बोलना ज्यादा बेहतर चॉइस है। हालांकि मैं ओवर कहूं अबव कहूं आप समझ जाएंगे, लेकिन मैं आपको सिर्फ एक डिफरेंस मैंने जो कि prepositions की वीडियो में भी आपको बताया था, तो फिलहाल इस सेंटेंस में तो दोनों में से किसी का भी यूज कर सकते हैं। अब आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन पे। वो रात के दस बजे तक टीवी देख रहा था। ही वॉज वॉचिंग टेलीविजन रात के दस बजे तक। रात के दस बजे को तो हमने कह दिया टेन पी एम। तक के लिए क्या यूज करना है? जब भी किसी समय तक की बात होती है, कौन-कौन से ऑप्शंस मैंने आपको prepositions में बताए थे? टिल, अनटिल, अप टू और बाय।
अब पॉइंट ये है कि कौन सा यूज करें। अगर तो आपने वीडियो को ढंग से देखा था तो बड़े आराम से आप पकड़ लेंगे, लेकिन चूंकि मैं चीज़ों को बता रहा हूं तो एक बार फिर से थोड़ा सा रिवाइज कर देता हूं। आप ध्यान दीजिए, यहां पर बात हो रही है देखने की। क्रिया क्या है, वर्ब क्या है, देखना। जबकि इस सेंटेंस पे आ जाते हैं, सेंटेंस नंबर एट पे, उसने रात के दस बजे तक टीवी बंद कर दी थी। यहां पर और यहां पर क्या फर्क है? यहां पर भी बात वही है, रात के दस बजे तक, रात के दस बजे तक, लेकिन फर्क है क्रियाओं का। यहां बात देखने की हो रही है, यहां पर बात बंद करने की हो रही है। ठीक है, तो थोड़ा याद करिए, एक टाइमलाइन दी थी और मैंने आपसे कहा था कि मान लीजिए ये वो पॉइंट है, ये पॉइंट है टेन पी एम। जब मैं इस सेंटेंस को कहता हूं वो रात के दस बजे तक टीवी देख रहा था, ऐसे में वो देख रहा था, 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 दस बजे तक उसने देखा। तो ये जो क्रिया है देखना, वॉच, वो इस ड्यूरेशन में हो रही थी, वो क्रिया। लेकिन इस केस में बंद करने की बात हो रही है। यहां पर तो बंद नहीं हो रहा था ना, टीवी कब बंद हुई? एग्जैक्टली इस पॉइंट तक, इस पॉइंट तक बंद की गई। तो यहां पर जो क्रिया है वो इस पॉइंट तक बता रही है, जबकि इस क्रिया में ये जो क्रिया है ये इस पॉइंट तक से पहले चल रही थी, ये क्रिया चल रही थी। ऐसे केस में मैंने आपको समझाया था, आप टिल, अनटिल या अप टू, इन तीनों में से किसी का भी यूज कर सकते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता। He was watching television till ten P M, until ten P M या अप टू टेन पी एम। ठीक है, एक बात तो ये। और इस तरह के केस में जब आपकी वर्ब पहले से नहीं चलती आ रही है, बल्कि वो वर्ब क्या इंडिकेट कर रही है कि इस पॉइंट तक ये काम रुक गया था, खत्म हो गया था, फिनिश हो गया था, ऐसे में आपको क्या यूज करना होता है? बाय। तो ये सेंटेंस कैसे बनेगा? उसने रात के दस बजे तक टीवी बंद कर दी थी। He had switched off the television by ten P M. इस डिफरेंस को मैंने बहुत अच्छे से आपको समझाया था। यहां पर आप टिल, अनटिल या अप टू का यूज नहीं कर सकते, केवल बाय का यूज करेंगे ऐसे में। क्वेश्चन नंबर नाइन, ये खिलौना मुझे पसंद नहीं है, इसके अलावा और क्या विकल्प हैं? I don't like this toy, ये खिलौना मुझे पसंद नहीं है। What are the other options, और क्या विकल्प हैं इसके अलावा। अलावा किसी चीज के अलावा के लिए कौन-कौन से विकल्प मैंने आपको दिए थे? एक तो दिया था एक्सेप्ट और एक दिया था बिसाइड्स। बताइए, आप सोचिए, यहां पर आप देख रहे हैं ये खिलौना मुझे पसंद नहीं है। दुकानदार ने आपको खिलौना दिखाया, आपने कहा ये खिलौना पसंद नहीं है, इसके अलावा बताइए, यानी इस खिलौने को छोड़कर बताइए, ये तो मैं लूंगा ही नहीं, इसके अलावा। ऐसे में जब छोड़कर की बात होती है, इसके अलावा और क्या विकल्प है, मतलब इसे छोड़कर, इस खिलौने को छोड़कर और क्या विकल्प हैं, छोड़ने की बात होती है, ऐसे में एक्सेप्ट का यूज करते हैं, एक्सेप्ट। ठीक है, क्लियर। और ये क्वेश्चन नंबर टेन, ये खिलौना भी अच्छा है पर इसके अलावा और क्या विकल्प हैं, ये खिलौना भी अच्छा है, यानी मैं इसे भी ले सकता हूं, लेकिन इसके साथ साथ और भी विकल्प बता दीजिए, इसे छोड़कर नहीं, क्योंकि अगर कोई और पसंद नहीं आया तो फिर तो मैं ले ही लूंगा। तो ऐसे केस में इसके अलावा का सेंस क्या आ रहा है कि इसके अतिरिक्त, इसके अतिरिक्त, इसे तो रखिए, इसे इंक्लूड करिए, लेकिन इसके अतिरिक्त और क्या विकल्प है। तो यहां पर छोड़कर का है कि इसे छोड़कर और क्या विकल्प है, और यहां पर सेंस क्या है, इसके अतिरिक्त और क्या विकल्प है। ऐसे केस में यूज होता है बिसाइड्स, है ना डिफरेंस। और ये आपने prepositions की वीडियो में अच्छे से समझा था। तो ये खिलौना भी अच्छा है, this toy is also nice, पर but what are the other options besides this. Question number eleven, एक हफ्ते पहले ही वो मेरे घर आया था। जस्ट अ वीक, क्या यूज करें यहां पर? वो मेरे घर आया था, he had visited my house, ये तो क्लियर है। पहले के लिए मैंने आपको कौन-कौन से विकल्प बताए थे? अगो, बैक, अर्लियर या बिफोर। सोचिए कौन सा यूज करेंगे। Prepositions की वीडियो अगर आपने देखी है तो जब मैं कहता हूं एक हफ्ते पहले ही वो मेरे घर आया था, एक हफ्ते पहले कब से? आज से एक हफ्ते पहले। तो जब भी इस पल या इस प्रेजेंट से पहले की बात होगी, ऐसे में बिफोर का यूज नहीं करते। क्या यूज करते हैं? अगो, बैक या फिर अर्लियर। तो हम क्या कह सकते हैं? Just a week ago he had visited my house, just a week back he had visited my house, just a week earlier he had visited my house. Question number twelve, road के किनारे एक ट्रक खड़ा है। एक ट्रक खड़ा है मतलब एक ट्रक पार्क हो रखा, पार्क हो रखा है। A truck is parked road के किनारे, यानी रोड से लगते हुए। कौन सा ऑप्शन यहां पर आएगा, कौन सा preposition आएगा, सोचिए। आप चाहें तो वीडियो को पॉज कर लीजिए, थोड़ा सोचिए। Prepositions की वीडियो में बताया था आपको, आप यहां पर अलोंग का यूज भी कर सकते हैं और अलोंग साइड का भी यूज कर सकते हैं। यानी कि दोनों तरीके से सेंटेंस को कहना सही है। A truck is parked along the road या फिर a truck is parked alongside the road. Question number 13, Udit ने चार हजार रुपए में साइकिल खरीदी। उदित परचेज्ड अ बाइसिकल चार हजार रुपए में। आप में से बहुत से स्टूडेंट्स जिनको prepositions के बारे में बहुत अच्छा नॉलेज नहीं होगा या जिन्होंने prepositions की वीडियो को नहीं देखा है, वो मे के लिए यहाँ पर इन का यूज कर सकते हैं, जो कि बिल्कुल गलत है। Prepositions की वीडियो मैंने आपको क्या बताया था कि जब भी आप किसी चीज के बदले कुछ लेते हैं, खासकर पैसे के बदले में ही अक्सर आप कुछ चीजें लेते हैं, जैसे आप साइकिल खरीदते हैं, मोबाइल खरीदते हैं, कोई भी चीज खरीदते हैं, तो जब एक्सचेंज जैसी बात सेंटेंस में बताई गई हो कि इतने रुपए में ये खरीदा, इसके बदले ये खरीदा, ऐसे में preposition फॉर का ही यूज किया जाता है। Udit purchased a bicycle for four thousand rupees. जब आप लिखते हैं तो रुपीज पहले लिख देते हैं, बोलते वक्त आप फोर थाउजेंड रुपीज भी कह सकते हैं, रुपीज फोर थाउजेंड भी कह सकते हैं। हालाँकि फोर थाउजेंड रुपीज ऐसा कहना ज्यादा कॉमन प्रैक्टिस है। क्वेश्चन नंबर 14, उसने नीले पेन से पत्र लिखा। ही रोट द लेटर नीले पेन से, से आ गया। से के लिए तो आपने कई सारे prepositions पढ़े थे, from, of, since, for, by, with, इसके अलावा थ्रू, वाया, आउट ऑफ, इतने सारे prepositions आपने पढ़े थे। तो हर preposition का अलग-अलग रूल आपने देखा था। मैंने आपको ये बताया था कि जब भी किसी चीज का प्रयोग करके कुछ करते हैं, उसने नीले पेन से पत्र लिखा यानी कि नीले पेन का यूज करके, नीले पेन का प्रयोग करके, ऐसे में हमेशा क्या आता है? विद। और कई सारे एग्जाम्पल्स भी दिए थे आपको। He wrote the letter with a blue pen. Question number 15, यह फल दस रुपए किलो बिक रहा है। यह फल, फल मतलब fruit, this fruit is being sold, यह फल बेचा जा रहा है या बिक रहा है दस रुपए किलो। क्या बताया यहां पर? इस फ्रूट का रेट बता रहे हैं, दस रुपए किलो या पांच रुपए किलो, पंद्रह रुपए किलो, बीस रुपए किलो या बीस रुपए के दो किलो। जब भी किसी भी चीज का रेट बताया जाए, ऐसे में कौन सा preposition यूज करते हैं? सोचिए, एट। जबकि यहां पर आप गलती से कुछ और preposition भी यूज कर सकते हैं, लेकिन prepositions की वीडियो में क्लियरली बताया था एट का यूज होता है जब भी आप रेट बताते हैं किसी भी चीज का। ठीक है। क्वेश्चन नंबर 16 में, मैं होली पर घर आऊंगा। मैं घर आऊंगा, I will come home. Holi पर कौन सा preposition आना चाहिए? सोचिए आप।
मैंने आपको बताया था किसी भी फेस्टिवल के साथ, होली, दिवाली, क्रिसमस, ईद, कोई भी फेस्टिवल हो, एट का यूज करते हैं। ये सबसे ज्यादा कॉमन प्रैक्टिस है। लेकिन फिर साथ ही साथ एक और चीज बताई थी, ऑन का भी यूज किया जा सकता है। इंग्लिश नेटिव ऑन का भी यूज कर लेते हैं इस केस में। क्वेश्चन नंबर 17 में भी देखिए, मुझे ये जानकारी गूगल से मिली। आई गॉट दिस इंफॉर्मेशन, मुझे ये इंफॉर्मेशन मिली गूगल से। से आ गया। कितने सारे ऑप्शंस बताए थे, from, of, since, for, with, by, via, through, out of. सोचिए कौन सा वाला ऑप्शन सही है। prepositions की वीडियो में बताया था। मुझे जानकारी गूगल से मिली, यानी कि इसका सोर्स कौन है, गूगल। तो जब भी सोर्स यानी स्रोत की बात होती है, आपको मैंने दो ऑप्शंस बताए थे केवल, एक है फ्रॉम और एक है through. I got this information from Google या थ्रू गूगल, दोनों बिल्कुल सही हैं। क्वेश्चन नंबर 18, तुम इस किताब को स्पीड पोस्ट से भेज सकते हो। You can send this book, तुम इस किताब को भेज सकते हो स्पीड पोस्ट से। तो जैसे ये सोर्स है, स्रोत है कोई, ये क्या है? ये एक माध्यम है। आप किसी को ब्लूटूथ से, स्पीड पोस्ट से, एयर ड्रॉप से कुछ भेजते हो, तो किसी माध्यम से, मीडियम से, ऐसे में से के लिए क्या, कौन से prepositions बताए थे, सोचिए आप। वीडियो को पॉज भी कर सकते हैं, थोड़ा सोच सकते हैं। दो prepositions, एक है वाया और या फिर थ्रू। तो दोनों तरीके से बोल सकते हैं, you can send this book via speed post या फिर you can send this book through speed post. Question number 19, मैंने उत्सुकतावश आपसे ये सवाल पूछा। मैंने आपसे ये सवाल पूछा, I asked you this question. उत्सुकतावश का मतलब क्या हुआ? उत्सुकता के कारण, मुझे उत्सुकता थी, मुझे क्यूरियोसिटी थी, इस कारण से मैंने आपसे ये सवाल पूछा। तो अगर इस तरह से फिल इन द ब्लैंक्स का कोई क्वेश्चन आता है तो यहां पर बिकॉज ऑफ का यूज करना तो बहुत ही कॉमन है। Because of, I asked you this question because of curiosity, तो ये तो क्वेश्चन बिल्कुल सही है। लेकिन यहां पर पॉइंट क्या है कि मैं preposition की बात कर रहा हूं। कौन सा preposition बताया था इसके लिए? आउट ऑफ। अगर prepositions की वीडियो देखी तो ध्यान होगा आपको। और ऐसा नहीं है कि आउट ऑफ का यूज केवल इसी केस में हो रहा है, किसी चीज की वजह से या के कारण वाली बात पे। इसके अलावा भी बहुत सारी चीजें और बताई थी मैंने आपको। क्वेश्चन नंबर 20, 25 तक के पहाड़े सुनाओ। पहाड़े सुनाओ जिन्हें आप टेबल कहते हैं। रिसाइट द टेबल 25 तक, 25 तक। कौन से prepositions, सोचिए जरा, वीडियो को पॉज भी कर सकते हैं आप।
आपको मैं बता देता हूँ। एक तो मैंने आपको बताया था टिल, इसके अलावा अनटिल और इसके अलावा सोचिए आप up to. Recite the table till 25, until 25 या up to 25। Question number 21, उसने दूध से मक्खन बनाया। उसने मक्खन बनाया, ही मेड बटर। किससे बनाया? दूध से बनाया। जब एक चीज से कोई दूसरी चीज बनती है, ऐसे केस में कौन से दो prepositions बताए थे मैंने आपको? एक तो फ्रॉम और दूसरा आउट ऑफ। केवल इन दोनों में से किसी एक का यूज किया जा सकता है। He made butter from milk या फिर he made butter out of milk. Question number 22, मेरा फ्लैट आपके, आपके फ्लैट के ऊपर है। मेरा फ्लैट है, माय फ्लैट इज ऊपर के लिए, जैसा पहले भी मैंने आपको बताया कौन कौन से prepositions हैं, ऑन, अपॉन, अबव, अप, ये सभी prepositions पहले भी बताए थे। कौन सा वाला preposition फिट होता है? जब भी किसी बिल्डिंग में एक के ऊपर एक की बात होती है तो कौन सा preposition यूज होता है? क्या बताया था? अबव। और जब नीचे की बात होगी, मेरा फ्लैट आपके फ्लैट के नीचे है, तो फिर अबव का ठीक उल्टा क्या? बिलो। यहां पर क्या आएगा? Above. My flat is above your flat. आज के लास्ट क्वेश्चंस हैं 23, 24, 25। 23 नंबर का क्वेश्चन देखिए, वो मेरे सामने बोलने की हिम्मत नहीं कर सकता। वो हिम्मत नहीं कर सकता बोलने की, ही कांट डेयर टू स्पीक। मेरे सामने, सामने के लिए क्या यूज करते हैं? इन फ्रंट ऑफ। इसका यूज तो बहुत कॉमन है, लेकिन इसके अलावा भी एक preposition मैंने आपको बताया था, मेरे सामने, जैसे आप मेरे सामने बैठे हैं, यू आर सिटिंग, क्या इन फ्रंट ऑफ मी की जगह पे क्या कह सकते हैं? बिफोर मी। बिफोर का यूज भी बताया था ना। एक मतलब तो होता है पहले, लेकिन एक मतलब साथ ही साथ सामने भी होता है, तो दोनों में से किसी का भी यूज कर सकते हैं। He can't dare to speak in front of me, he can't dare to speak before me. उसके 10 साल से बड़े दो बच्चे हैं। ही हैज टू चिल्ड्रन, उसके दो बच्चे हैं 10 साल से बड़े। ऐसे केस में जब भी उम्र में बड़े होने की बात होती है, मैंने दो prepositions आपको बताए थे, अगर आपने देखा था वीडियो, एक था ओवर और या फिर अबव। दोनों में से किसी का भी यूज कर लेते हैं। He has two children over the age of 10, he has two children above the age of 10। Question number 25, boss ने मुझे बाईं ओर खड़े होने का आदेश दिया। बॉस ने मुझे आदेश दिया, द बॉस ऑर्डर्ड मी, खड़े होने का, टू स्टैंड, कहां पर? बाईं ओर।
अच्छा, ये सेंटेंस क्यों इंक्लूड किया मैंने? क्योंकि मैंने आपको एक एक्सेप्शनल केस बताया था। जैसे मान लीजिए हम किसी से कहते हैं कि बाईं ओर चलो, तो इसके लिए क्या एक इंटरेस्टिंग सा एक सेंटेंस यूज किया जाता है, कीप टू द लेफ्ट। तो अक्सर हमारे मन में ये इंप्रेशन होता है कि टू का यूज होगा, टू द लेफ्ट, लेकिन सिर्फ इस केस में कीप टू द लेफ्ट कहा जाता है। ये तो एक स्टैंडर्ड सेंटेंस है जैसे इंग्लिश नेटिव बोलते हैं, लेकिन बाईं ओर होना या दाईं ओर होना, ऐसे केस में मैंने आपको किस preposition में समझाया था ये पॉइंट? ऑन में। आपको हमेशा क्या यूज करना है? ऑन। ये तो एक एक्सेप्शनल केस है, अपवाद है। The boss ordered me to stand on the left. अब आप इस वीडियो के कमेंट्स में ये बताइए कि 25 में से आपके कितने क्वेश्चन सही गए। तो आउट ऑफ 25 जितने भी मार्क्स आपके आए, इस वीडियो के कमेंट्स में आप लिखिए। फिलहाल आज के लिए यहीं तक। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा। कमेंट्स में बताइएगा कैसा लगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में, तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय।